नमस्कार दोस्तों, PVR Study फैमिली की तरफ से आप सभी को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। You can not control every situation and it outcomes, but you can control how to deal with it. इसको मैं शुद्ध हिंदी और देसी भाषा में समझाऊं तो मेरे कहने का यह मतलब है कि आप प्रत्येक स्थिति और प्रत्येक हालात को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप उससे अपना सौदा कर सकते हैं। सौदा करने का यहाँ यह मतलब है कि आप उसे कैसे मैनेज करें, how you deal with it. Example, जैसे अगर बारिश हो रही है और आपको कॉलेज जाना है और कॉलेज जाना इम्पॉर्टेंट भी है और बारिश बंद होने का नाम भी नहीं ले रही है, तो उस समय आप बारिश को नहीं बंद करवा सकते हैं कि भगवान को एक अनाउंसमेंट करें कि भाई बारिश बंद हो जाए तुरंत, ऐसा आप नहीं कर सकते हैं। लेकिन आप इसको इस तरह से मैनेज कर सकते हैं कि आप छतरी लेकर जाएंगे या भीगते हुए जाएंगे, या आपके ऊपर डिपेंड करता है। बस हमारे कहने का मतलब आप समझ चुके होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर, यानी कि 26 अगस्त 2018 के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। दोस्तों, पहला क्वेश्चन जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, एसोचैम के नए महासचिव कौन बने? तो एसोचैम के कौन नए महासचिव किसे बनाया गया है ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो भाई एसोचैम का जो नया महासचिव बनाया गया है वो बनाया गया है यूके, यानी कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे यूके का मतलब क्या हुआ, उदय कुमार वर्मा, ठीक है। और इसके पहले हम आपको बता दें कि एसोचैम का फुल फॉर्म क्या होता है। आप सोच रहे होंगे एसोचैम का मतलब क्या होता है भाई, तो एसोचैम का जो फुल फॉर्म होता है वह होता है associated chambers of commerce of industries. दोस्तों एसोचैम की स्थापना हुई थी 1921 ईस्वी में। कब हुई थी? 1921 ईस्वी में हुई थी। और इसका जो हेडक्वार्टर है वह कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में, ठीक है। यानी कि एसोचैम का हेडक्वार्टर मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। और आपको याद दिला दें, जो आप यहाँ पर चार ऑप्शन देख रहे हैं ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट हस्तियाँ हैं जिनका नाम आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इन्हें भी आपको समझ लेना बहुत ही ज़रूरी है भाई, ठीक है। तो <clears throat> उसको समझने से पहले हम आपको बता दें, जो आपकी ये उदय कुमार वर्मा जी हैं, ये उदय कुमार वर्मा जी किसके स्थान पर हुए हैं यह भी समझ लीजिए भाई। एसोचैम के जो इस समय महासचिव बने हैं उदय कुमार वर्मा जी, ये किसके स्थान पर हुए हैं? तो याद रखिएगा उदय कुमार वर्मा जी जो हैं ये डी एस रावत के स्थान पर बने हुए हैं। और उदय जी से आपका परिचय करा दें तो उदय जी 2013 में भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सचिव पद से सेवानिवृत्त हो चुके हैं। ओके, तो चलिए अब बात कर लेते हैं, ऊपर जो आप, आप ऑप्शन देख रहे हैं उस ऑप्शन के बारे में बात कर लेते हैं भाई। तो ऑप्शन देखिएगा, ओके, देखिए इसके बारे में बात करें अगर तो संदीप जाजोदिया आप देख रहे होंगे, ये संदीप जाजोदिया कौन है, चलिए इनसे आपका परिचय करा देते हैं भाई। तो संदीप जाजोदिया जो है ये वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं किसके, ई सी एसोचैम के, ये क्या हैं, प्रेसिडेंट हैं, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं अगला नाम राजेश शाह। राजेश शाह से आपका परिचय कराते हैं। तो दोस्तों राजेश शाह जो हैं ये फिक्की कंपनी से रिलेटेड हैं। अब आप कहेंगे फिक्की क्या होता है, तो फिक्की का मतलब यानी कि F I C C I. दोस्तों Ficci का फुल फॉर्म होता है federation of Indian chambers of commerce of industries, जिसे हम लोग अगर हिंदी में बोलें, शुद्ध देसी हिंदी भाषा में बोलें भाई, तो इसका मतलब होता है भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ, ठीक है। और फिक्की की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में, ठीक है। और उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। इसके जो फाउंडर हैं वह हैं घनश्याम बिड़ला। दोस्तों इसका हेडक्वार्टर यानी कि जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, वह कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, ठीक है। कहाँ पे है? दिल्ली में है। तो इस तरह से आपने सबके बारे में देख लिया, शायद अभी कोई और बचा हो तो उसके बारे में भी हम आपका परिचय करा देते हैं। लास्ट में एक महान हस्ती का नाम आप देख रहे होंगे, अजय त्यागी। अजय त्यागी कौन है, इनके बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। तो अजय त्यागी जो है ये सेरी के चेयरमैन है। सेरी का मतलब क्या होता है अब आप कहेंगे, तो Seri ka full form जो होता है भाई वो होता है securities of exchange board of India, ठीक है। तो ये अजय त्यागी जो हैं वो सेरी के कौन हैं? चेयरमैन हैं, ठीक है। और दोस्तों चलते चलते आपको बता दें कि सेरी की जो स्थापना हुई थी वह 1988 ईस्वी में हुई थी और इसका कार्य क्या है? भारतीय स्टॉक के हितों की रक्षा करना। और इसका हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय जो बना हुआ है वो कहाँ पर है? आपकी माया नगरी मुंबई यानी कि महाराष्ट्र में, जिसे शॉर्ट में एम एच बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपने देख लिया, हमारे समझ से सब कुछ आपके समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन जो है बहुत बड़ा हमने खींच दिया, लेकिन इस एक क्वेश्चन से आप चार पांच क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं आने वाली परीक्षाओं में। तो आप इन सभी के बारे में परिचित हो चुके हैं, इन सबको याद रखिएगा दोस्तों। इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे परीक्षाओं में अक्सर पूछ ही लिए जाते हैं। तो चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है भाई आपको स्क्रीन पर आ चुका है। झूलन गोस्वामी ने क्रिकेट के किस प्रारूप से संन्यास की घोषणा की है? देखिए यहाँ लास्ट में घोषणा लिखा हुआ है, ठीक है, थोड़ी सी प्रॉब्लम है इसमें, ओके। तो दोस्तों झूलन गोस्वामी ने क्रिकेट के किस प्रारूप से घोषणा की है संन्यास लेने की? तो उसका नाम जो है आपका सबसे पहले राइट आंसर हो जाएगा टी ट्वेंटी, ठीक है। <clears throat> अगर आप हमारे क्वेश्चन के डिस्क्रिप्शन को नहीं सुनना चाहते हैं, नहीं पसंद करते हैं बिल्कुल, तो गाली मत दीजिएगा। वीडियो को थोड़ा सा आगे भगा करके आप अगला क्वेश्चन देखिए। अगर आप सुनना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो चलिए हम आपको इसका डिटेल में डिस्क्रिप्शन करते हैं, डिस्क्राइब करके आपको बताते हैं कि इसका मतलब क्या हो क्वेश्चन का और इसमें दिए गए ऑप्शन का मतलब क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। भारतीय महिला टीम के तेज गेंदबाज अब तक अड़सठ टी ट्वेंटी खेल खेल चुकी हैं, ठीक है। और अड़सठ कहने का मतलब इसको अगर हिंदी में बोलें तो सिक्सटी एट, ठीक है। सिक्सटी एट में इन्होंने फिफ्टी सिक्स विकेट लिए हैं। कितना विकेट लिए हैं? फिफ्टी सिक्स विकेट लिए हैं दोस्तों। और <clears throat> आपको बात याद दिला दें तो एक सौ उनसठ मैचों में सबसे ज़्यादा अड़सठ विकेट लेकर या दुनिया की सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली महिला खिलाड़ी के नाम से भी जानी जाती हैं। और आपको याद दिला दें तो दोस्तों जो आपकी महिला खिलाड़ी इस समय की टीम है, यानी कि महिला खिलाड़ी की जो टीम है उसकी कप्तान कौन है इस समय? मिताली राज, ठीक है। और मिताली राज हैं इस टीम के कौन है, आप समझ चुके होंगे, क्या बताया मैंने भाई, कप्तान, ठीक है। और इस टीम के जो कोच हैं उनका नाम है राजेश और पवार, ठीक है। तो भारतीय महिला टीम के जो कोच हैं राजेश पवार हैं और भारतीय महिला टीम की जो कप्तान है वह वर्तमान में मिताली राज हैं। तो आप लोग इससे भी क्वेश्चन अपने परीक्षा में सॉल्व कर सकते हैं। आपके एग्जाम में यह भी पूछा जा सकता है कि भारतीय महिला टीम का वर्तमान में कोच कौन है, तो राजेश पवार बताएंगे, और भारतीय महिला टीम का जो अगर कप्तान पूछा जाएगा तो मिताली राज बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत का सबसे बड़ा business incubator Bhamashah techno hub कहाँ लॉन्च हुआ है? तो दोस्तों ये लॉन्च हुआ है जयपुर में। जयपुर आप जानते हैं क्या है, ये कहाँ से ये रिलेटेड है भाई? तो जयपुर आपके राजस्थान की राजधानी है, ठीक है। तो राजस्थान के बारे में बात कर लेते हैं पहले। राजस्थान के जो मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में भाई वो कौन है? वसुंधरा राजे, ठीक है। और यहाँ के वर्तमान राज्यपाल हैं कल्याण सिंह। आपके क्वेश्चन एग्जाम में कुछ इस तरह से भी फंस सकते हैं कि राजस्थान की वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है, ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आपको वर्तमान राज्यपाल भी पूछा जा सकता है। तो ये क्वेश्चन आपका हो चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ज़्यादा बात ना बढ़ाते हुए। अगला क्वेश्चन है, अभ्यास शंघाई सहयोग संगठन शांति मिशन 2018 कहाँ से शुरू हुआ? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, हमने पहले से टिक कर दिया हुआ है। इसके बारे में और भी ज़्यादा हम डिस्क्रिप्शन आपको देने वाले हैं। उसके पहले आपने अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई बिल्कुल ना भूलें, यह मौका ना गंवाएं, तुरंत इस वीडियो को लाइक करें। अगर पहली पहली बार चैनल पर जुड़े हैं तो तुरंत सब्सक्राइब भी कर लें और फिर आगे देखते रहें आपका अपना यूट्यूब चैनल PVRstudy। दोस्तों इस वीडियो को कम से कम दो तीन फ्रेंड्स में शेयर भी कर दें भाई, जिससे कि उन्हें भी यह महत्वपूर्ण वीडियो मिल सके और उनको भी यह जानकारी हो सके। दोस्तों एक कहावत आपने सुना होगा, धनिया वहीं पर बिकती है जहाँ पर धनिया की ज़्यादा दुकान होती है। तो इससे मत डरिएगा कि ज़्यादा कंपटीशन होगा एग्जाम में, ज़्यादा लोगों को जानकारी हो जाएगी तो हम एग्जाम नहीं फाइट कर पाएंगे भाई। खेल का असली मज़ा तभी आता है जब खिलाड़ियों में संघर्ष और प्रतिस्पर्धा अधिक होती है। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा जानकारों को जोड़िए, इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी प्रतियोगिता बढ़ाइए, अच्छे से अच्छे कंपटीशन को आगे बढ़ाइए और लोगों तक क्वेश्चन और आंसर को शेयर करिए। चलिए आगे बात करते हैं रूस के बारे में। तो भाई रूस यहाँ पर बात क्या हो रही थी कि अभ्यास संघाई सहयोग संगठन शांति मिशन 2018 कहाँ से शुरू हुआ? तो ये हुआ रूस से। अब बात करते हैं संघाई। संघाई जो है दोस्तों, ये जो इसकी स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1996 यानी कि उन्नीस सौ छियानबे में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका जो हेड क्वार्टर है, जिसे हम लोग दोस्तों हिंदी भाषा में मुख्यालय बोलते हैं, तो इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ पर है? बीजिंग चाइना में है, ठीक है, बीजिंग चाइना में इसका मुख्यालय बना हुआ है। और इस जो शंघाई सहयोग संगठन है, इसमें आठ देश शामिल हैं। उन आठ देशों के नाम मैं आपको बता रहा हूँ। नंबर एक पर जो है आपका अपना भारत, नंबर सॉरी देखिए मैं जो आपको सीरियल बता रहा हूँ, ये मैं आपको सीरियल वाइज नहीं बता रहा हूँ, केवल सभी का नाम बता रहा हूँ। नंबर एक पर कौन है, नंबर दो पर कौन है, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको सीरियल में नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको केवल सभी का नाम बता रहा हूँ, आगे पीछे से कोई मतलब नहीं, ठीक है। तो भाई पहला देश जो है, हम पहले अपने देश का ही नाम लेंगे, चीन, ओ सॉरी क्या भारत। दूसरा देश अपना यानी कि जो इस समय प्रतिस्पर्धी देश बनता जा रहा है चीन, ठीक है। तीसरा देश है आपका अपना छोटा भाई पाकिस्तान, ठीक है। है तो बेवकूफ़ लेकिन है तो भारत का ही भाग भाई, तो कुछ बुरा मत मानिएगा, बुरा मत बोलिएगा, ठीक है। और अगला देश जो है वो आपका है रूस, ठीक है। और पांचवा देश है कजाकिस्तान, छठवां है किर्गिस्तान, सातवां है तजाकिस्तान और आठवां है उज्बेकिस्तान। देशों के नाम एक बार फिर से सुन लीजिएगा। इनमें जो आठ देश शामिल हैं वह हैं भारत, चीन, पाकिस्तान, रूस, तजाकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, ठीक है। तो ये थी इस क्वेश्चन के बारे में कुछ विशेष जानकारी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दुनिया का पहला ब्लॉकचेन बंद किस बैंक ने प्रारंभ किया? तो उस बैंक का क्या नाम है? सबसे पहले आपको उत्तर बता देते हैं भाई, वो है वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक जिसे हम लोग बोलते हैं। और दोस्तों इस बैंक के बारे में बात करें तो विश्व बैंक की स्थापना जो हुई थी 1945 ईस्वी में हुई थी और इसमें कुल मिला के एक सौ इक्यासी देशों के मेंबर शामिल हैं। और दोस्तों विश्व बैंक का जो हेडक्वार्टर है यानी कि जो इसका मुख्यालय है वह है वाशिंगटन में, वाशिंगटन के डीसी में है, ठीक है। मुख्यालय कहाँ पे है? वाशिंगटन में है। इसके जो अध्यक्ष हैं यानी कि अध्यक्ष मतलब आप समझ रहे होंगे, इंग्लिश में शायद हमारी समझ से प्रेसिडेंट ही बोलते हैं, वह है जिम योंग किम, ठीक है। क्या है? जिम योंग किंग। अगर आप लोग चाहें तो इसको लिख भी सकते हैं, ठीक है। ये विश्व बैंक के वर्तमान अध्यक्ष हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपके मन में कोई शिकायत है, सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में तुरंत कमेंट कर दें, बिना टेंशन लेते हुए, बिना कुछ सोचे समझे। यह आपका अपना यूट्यूब चैनल है, मैं आपका अपना छोटा भाई हूँ, जो भी समझिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
एशियाई खेल 2018 महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल में हिना सिंधु ने कौन सा पदक जीता? तो सबसे पहले इसका राइट आंसर होगा कहाँ से पदक जीता है दोस्तों। चलिए इसके बारे में कुछ बात कर लेते हैं। यह खेल जो हुआ था 24 अगस्त को, ठीक है, उसमें एशियाई खेल 2018 महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल में हिना सिंधु ने कांस्य पदक जीता। दोस्तों बात कर लेते हैं हिना सिंधु ने कांस्य पदक जीता, तो स्वर्ण जो है ये किसके हाथ में गया? स्वर्ण पदक चीन की वांग कियांग ने जीता। इनका नाम आप देख लीजिए, बहुत ही अटपटा है भाई, चाइनीज नेम है, तो चाइनीज की हर एक चीज़ वैसे अटपटी ही होती है। तो ये स्वर्ण पदक किसने जीता था? चाइना के वांग कियांग ने। अगली बात करते हैं नेक्स्ट पे, तो रजत पदक जो है, रजत पदक ये किसके हाथ में गया भाई? रजत पदक जो है दक्षिण कोरिया की किम मियंग के हाथ में गया। दक्षिण कोरिया की क्या नाम है इनका? किम मियंग, ठीक है। तो हर एक क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो बढ़ते हैं हम आगे, और आगे जो हम बढ़ेंगे तो आपसे कुछ पूछेंगे और आप अपना माइंड लेकर आई बैठिएगा कॉपी किताब के साथ। आज का जो आपका सवाल है वो यह सवाल है कि ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री कौन चुने गए हैं। अगर आपने कल का वीडियो अच्छे से देखा था तो आपको समझ में आ जाएगा, अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा था तो आपके समझ में नहीं आएगा। तो आप लोग कोशिश करें कि कल का वीडियो ज़रूर देखें और बताएं हमें कि ऑस्ट्रेलिया का जो है वो नया प्रधानमंत्री कौन चुना गया है, जिसमें आपको पहला ऑप्शन है मैल्कम टर्नबुल, दूसरा है ट्रेजरर मॉरिसन, तीसरा है जुआन मैनुअल सेंटोस, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से कमेंट करें। चलते चलते अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई तुरंत लाइक कर दें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें और बगल में बली बेल की बटन को ऑन करें, जिससे कि आपको हर एक अपडेट मिलती रहे। दोस्तों यह एकमात्र करंट अफेयर का यूट्यूब चैनल नहीं है, यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको एक छत के नीचे सब कुछ मिलेगा। यहाँ पर आपको math, reasoning, current affairs, G K G S, Hindi, English, आपके कंपटीशन के एग्जाम में आने वाली हर एक विषय के संबंधित लाइव क्लासेज, इंपॉर्टेंट वीडियो, महत्वपूर्ण घटनाक्रम, इसके साथ साथ सफलता की कहानियों की क्लास प्रत्येक संडे रात्रि 12 बजे Amar sir के साथ। और इतना ही नहीं, आपकी बचपन की यादों को ताज़ा कराने के लिए हम हफ्ते में तो नहीं, महीने में एक दो बार गांव आ जाते हैं। वहाँ से हम आपको दिखाते हैं कुछ प्राकृतिक नज़ारे, जैसे कि नेचुरली तालाब, प्राकृतिक पेड़ पौधे, फूल पत्तियाँ, खेत खलिहान, चिड़िया, जानवर, आपको बहुत कुछ यहाँ से मिलता है भाई। तो हम जो कुछ आपको दिखाते हैं रियल में दिखाते हैं, कोई चीज़ बनावटी नहीं दिखाते हैं, ना कुछ हम बनाकर अपने आप से आपको दिखाते हैं। यहाँ तक कि हम अपना चेहरा भी आपको बनावटी नहीं दिखाते हैं, रियल में दिखाते हैं। दोस्तों आपने देखा होगा तो हमने अभी कुछ दिन पहले मुंडन कराया था, मतलब अपना बाल छिलाया हुआ था। बहुत लोगों ने मुझसे बात किया कि सर आप टोपी लगा लीजिए जिससे लोगों को पता ना चल सके। मैंने कहा भाई जो रियल में हूँ उसी चेहरे को लेकर सामने आओ, ज़्यादा बेटर रहेगा। मैंने टोपी आज तक नहीं लिया और ना लगाया कभी। और दूसरा चीज़ आप देख रहे होंगे तो हमारे सिर के बाल जो हैं वाइट हो चुके हैं, हल्के हल्के, आपने देखा होगा कैमरे में चमकते हैं। बहुत से लोग बोलते हैं बेवकूफ़ हो क्या यार, मेरे दोस्त लोग बोलते हैं आप इसको ब्लैक क्यों नहीं कर लेते हो। मैं बोलता हूँ भाई दुनिया में तो हर चीज़ों के सामने मुखौटा लगा है, आखिर कोई ऐसी चीज़ तो हो जो रियल में आपके सामने आए। तो भाई मेरी ये अपनी सोच है, कोई मुझे क्या कहता है इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। बस हाँ, आप लोग मुझे गाली न दें, आप लोग का साथ और सहयोग बना रहे, मुझे यही इतना चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। दोस्तों आप लोगों से चलते चलते हमारी एक विशेष प्रार्थना है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक कर दें और अपने दो तीन फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, उन्हें भी यह वीडियो दिखाएं, उन्हें भी यह जानकारी पहुंचाएं। आपकी गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, आपके फ्रेंड जो भी हों, उन्हें सबको इस वीडियो को शेयर करें और उनसे भी हमारा चीर परिचय कराएं। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन या शिकायत है तो आप ऊपर दिखाए गए स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करें या फिर email ID PVRstudy at the rate Gmail dot com पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी अपनी website PVRstudy dot com या डॉट इन, इस पर भी आप कांटेक्ट करके विजिट करके अपनी important question, current affairs, G K G S, math, science, reasoning, हर चीज़ की पी डी एफ फाइल वगैरह और बहुत से स्टडी मटेरियल को यहाँ से फाउंड कर सकते हैं। इतना ही नहीं, आपकी दूसरी भी वेबसाइट है दोस्तों, बस सेम नाम है आपका P V R songs dot com, ठीक है। P V R songs dot com visit करके यहाँ से आप इन वीडियोज़ को अपने pen drive, computers, laptop, Android कहीं भी डाउनलोड कर सकते हैं, उन्हें सेव करके रख सकते हैं, कभी भी ऑफलाइन देख सकते हैं। दोस्तों इस वेबसाइट पर आपको बहुत से इंटरटेनमेंट के material, latest song, audio, videos, wallpaper, game बहुत कुछ मिलेंगे। तो आपको अगर केवल और केवल पढ़ाई का मटेरियल चाहिए तो आप सीधे आंख बंद करके वीडियोज कैटेगरी के अंतर्गत जाएं और वहां पर स्टडी मटेरियल फोल्डर के ऑप्शन के अंतर्गत आप वीडियोज को डाउनलोड करें, ठीक है। तो भाई ये थी मेरी पूरी जानकारी जो आपने सुन लिया। सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, इस बात की बिल्कुल परवाह ना करते हुए सही दिशा में चलें। लोग क्या कहते हैं बिल्कुल उसकी कोई परवाह ना करें। अगर आप ऊंचाइयों को छू रहे हैं तो लोग आपका पैर पकड़ कर आपको नीचे खींचेंगे, ऐसा आपके इंडिया में बहुत मिल जाएंगे। दोस्तों यही हमारे देश का अभाग्य भी है कि हमारा देश विकासशील से विकसित नहीं हो पा रहा है, क्योंकि हर कोई अगले की सफलता से जलता है। दोस्तों आप बिल्कुल ऐसा ना करें, ठीक है। हमारी इस एक बात को याद रखिएगा कि धनिया की दुकान वहीं पर चलेगी जहां पर धनिया की मंडी होगी।
मतलब हमारा समझिएगा, अगर कोई एक धनिया की दुकान, में बात क्यों कर रहा हूँ भाई, सब्जी की दुकान समझिएगा, अगर कोई एक रास्ते में अकेले सब्जी की दुकान लगा कर बैठ जाए छोटी सी, तो वहाँ पर लोग बहुत कम सब्जियाँ खरीदने वाले आएंगे। क्यों ऐसा होगा? एक आपको इसको नॉर्मली मैं समझा सकता हूँ। अगर सब्जी मंडी है तो लोगों को अगर सामान लेना है, कोई भी सब्जी लेना है तो सब्जी मंडी जाएंगे, ना कि उस एक धनिया के वाले के पास जाएंगे। क्यों? क्योंकि लोग वो ऐसी चीज़ें ढूंढते हैं, ऐसा प्लेटफार्म ढूंढते हैं जहाँ पर उन्हें एक ही जगह पर कई चीज़ें उपलब्ध हों। तो भाई आप लोग इससे बिल्कुल मत जलिए, बिल्कुल मत टेंशन लीजिए कि हमारे कंपटीशन में बहुत से छात्र आ रहे हैं, हमारे कार्य क्षेत्र में बहुत से लोग आ रहे हैं। बिल्कुल आने दीजिए, उन्हें सिखाइए, वो ज़रूर आएँ। और हम इसको क्यों बता रहे हैं, जैसे कि हमारा यूट्यूब चैनल चल रहा है, मैं यूट्यूब चैनल पर डेली वर्क करता हूं, तो मैं तो खुलेआम आप लोगों को निमंत्रण देता हूं। आप लोगों को यूट्यूब चैनल चलाना है, हमारी तरह अपना चैनल बनाना है तो मेरे साथ आएँ। लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों को यह निश्चित कर लेना होगा कि आप लोग उस कार्य में इंटरेस्टेड हैं कि नहीं। आने से पहले ये सोच लें कि आप उस कार्य को जो है अपने मन से कर रहे हैं, दिल से कर रहे हैं, लगन से कर रहे हैं, या फिर किसी की देख ही देखा कर रहे हैं कि फलानवा वो कार्य कर रहा है मैं भी करूँगा। तो अगर आप फलानवा की देखी देखा कर रहे हैं तो बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। अगर आपकी अपनी सोच है, अपना शौक़ है, तो आप बिल्कुल आएँ, आपका हम welcome करते हैं। आपकी हर एक परेशानी का, हर एक समस्या का समाधान करने की कोशिश करेंगे। आपका निमंत्रण आपके पास तक पहुंच चुका होगा, तो आप बिल्कुल यूट्यूब चैनल बनाएं और आएँ। लेकिन 24 घंटे में 18 घंटे वर्क करने की हिम्मत रखें, बिना थके, बिना रुके, बिना सोचे समझे, बिना किसी टेंशन के। खाने पीने को बर्दाश्त कर सकें, भूख प्यास को भुला सकें, तभी आएँ। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। हमने बहुत ज़्यादा लेक्चर दे दिया, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। अगर गलती हो गई तो उसके लिए माफ़ करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thanks for watching, bye bye.